सासंग जी आज इंसान बगवान को मानता तो है पर जानता नहीं है सासंग जी ये तो कनकन में हैं सब कुछ करने वाला है सासंग जी जैसे कहते भी हैं कि जमी चल रही आसमा चल रहा है ये किसके सहाए जहां चल रहा है सासंग जी आज इसी सवाल के जवाब के लिए इनसान दर दर भटक रहा है सासंग जी जैसे शेंशा जी भी कहते हैं कि राम राम पया करदा सामे राम मिलाया मुष्चद ने खाना पीना उटना बेना सब सिखाया मुष्चद ने सासंग जी हर्याना स्माग में भी किसी महात्मा ने किसी से पेशन किया कि आप कहते हैं कि खाना पीना उटना बैना सब सिखाया मुष्यद ने क्या आपके माता पिता ने आपको खाना पीना भी नहीं सिखाया तो महात्मा कहने लगे कि माता पिता ने तो सिखाया कि यहां से गिरा ही तोड़ो और अपने मुँ में डालो पर गुरु ने तो हमारी सोच ही बदल दी गुरु ने सिखाया कि अपने मुँ में गिराही डालने से पहले साथ बैठे महात्मा के मुँ में डाल और शुकर करें बहुत सुन्दा सासंग जी यही वो मुश्द है जिसने हमें जीने का धंग सिखा दिया सासंग जी जैसे प्याजी भी कहते हैं कि सान्नू पैरी खलोंदा चज आया सान्नू पैरी खलोंदा चज आया जाच आई होन उठन बैन दिये असे सिरा दे वाला नू पैन वाले बाबा जी असे सिरा दे वाला नू पैन वाले आदत पाई तू पैरी पैन दिया सासंग जी बाबा जी ने हमें ग्यान की दाद देकर हमको सुखी कर दिया है अब हमने इस सचाई की आवाज को जन जन तक पहुंचा कर सारा संसा सुखी करना है सासंग जी किसी महात्मा ने कहा कि हमने बाबा जी की आवाज जोमपड़ी जोमपड़ी तक पहुंचानी है तो साथ खड़ी महात्मा कहने लगी कि हमने बाबा जी की आवाज जोमपड़ी जोमपड़ी नहीं खोपड़ी खोपड़ी तक पहुंचानी है सुवाव सासंगर जी हमने इन रब्बी वच्णों को केवल सप्लाई ही नहीं बलके अप्लाई भी करना है सुवाव सासंगर जी बाबा जी किर्पा करो डासी की ये अदास है कि हम सब इसी तरह हर सास मागम पे आते रहें और आपकी मुस्कान पाते रहें बाबा जी डासी आप ही की नजर एक शे कर रही है तु एडा वड़ा ते ब्यंट होके इना महीन क्यों है साथी जी जरा ध्यान देना तू एडा वड़ा ते बेंत होके इना महीन क्यों है एद्रों ओद्रों तू ना लबे तू संता दे करदा शकीन क्यों है बाबा जी एद्रों ओद्रों तू ना लबे तू संता दे करदा शकीन क्यों है बर मैंनू इन पच्छो कि मैं क्यों दिवाना होया ए इन पच्छो कि एड़ा हसीन क्यों है